दोस्तों, आपको ये जो भाई साहब स्क्रीन के ऊपर दिखाई दे रहे हैं, इनका लैपटॉप से एक्सीडेंटली डेटा डिलीट हो गया। अब ये परेशान है कि भाई रिकवर कैसे करें। अगर आपके साथ भी ऐसा हो जाए, मतलब आपके लैपटॉप की हार्ड डिस्क में से या फिर आपके Memory card में से या Pendrive में से एक्सीडेंटली डेटा डिलीट हो जाए, तो आप भी परेशान हो जाओगे, यार वो तो डेटा बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आज के ज़माने में डेटा सबसे इंपॉर्टेंट है बेटा, राइट। तो अगर वो डेटा एक्सीडेंटली डिलीट हो जाता है तो उसे रिकवर करना कैसे, इसके बारे में ये वीडियो है। मैं लेके आया हूँ आपके लिए एक ऐसे सॉफ्टवेयर की इंफॉर्मेशन जिसमें डेटा ईजिली रिकवर होता है। तो चलिए सॉफ्टवेयर के बारे में डिटेल में जानते हैं। complete technology चैनल पर मैं सतीश आप सबका स्वागत करता हूँ। शुरू करते हैं आज का ये DataRecovery का इंटरेस्टिंग वीडियो। Let's begin. लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों मैं आपको बताऊं कि आप अगर नए हैं हमारे चैनल पे तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पे क्लिक कीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिले और आप कंप्यूटर में स्मार्ट बने। तो अब बढ़ते हैं अपने टॉपिक की तरफ।
सो, दोस्तों, जैसे कि मैंने इंट्रो पार्ट में आपसे कहा कि आपके कंप्यूटर या लैपटॉप की हार्ड डिस्क में से या फिर आपके Pendrive या फिर Memory card में से कोई डेटा एक्सीडेंटली डिलीट हो गया है या किसी ने जानबूझकर डिलीट किया है, तो उस डेटा को रिकवर करने के लिए आपको इस सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करना होगा, जो कि डिस्क्रिप्शन में मैंने इसकी लिंक दी है। वहाँ पे क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का वेब पेज आ जाएगा जो कि आ चुका है। यहाँ पे फ्री डाउनलोड बटन आपको दिखाई दे रहा है। ये फ्री ट्रायल है, आप फ्री ट्रायल करके भी देख सकते हैं ये एक्चुअल में रिकवरी करता है कि नहीं करता है। तो चलिए इसे फ्री ट्रायल करके हम देखते हैं। सबसे पहले मैं फ्री डाउनलोड कर लेता हूँ। अगर आप इसे खरीदने का सोच रहे हैं तो ऑलरेडी मैंने डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दी है जिसके ऊपर 50% ऑफ आपको मिलने वाला है। उस लिंक पे क्लिक करके जाएंगे तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, चेक कीजिएगा। फिलहाल आप देख सकते हैं ये यहाँ पे डाउनलोड हो चुका है। राइट कॉर्नर में दिखाता हूँ D R W free R S S है ना, ये जो EaseUS Data Recovery Wizard है ये यहाँ पे आपको डाउनलोड मिल रहा है। यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह से इंस्टॉलेशन का स्क्रीन आपके सामने आएगा। तो इसे मैं अभी इंस्टॉल करूंगा। मैं यहाँ पे वेब पेज को मिनिमाइज कर रहा हूँ और इसे मैं इंस्टॉल कर देता हूँ। यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है इंस्टॉल बटन, मैं क्लिक कर देता हूँ। जैसे मैं क्लिक करूँगा इंस्टॉलेशन प्रोसेस कुछ भी नहीं है, बस इंस्टॉल नाउ पे क्लिक करो, ये इंस्टॉल हो जाएगा और आपके लिए रेडी हो जाएगा। यहाँ पे इंस्टॉल हो चुका है, डायरेक्टली आपके सामने ऑप्शन आ रहा है स्टार्ट नाउ। देखिए जैसे आप स्टार्ट करेंगे यहाँ पे कुछ उनका ऑफर वगैरह आ रहा है, ये बाद में देख लीजिएगा। मैं इस ऑफर को फिलहाल क्लोज कर देता हूँ और फिलहाल आप देख सकते हैं यहाँ पे ये रिकवरी विजार्ड आपके सामने आ चुका है। अब आपको कौन से ड्राइव में से DataRecovery करना है वो लोकेशन आपको सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट, बहुत सिंपल इंटरफेस इसका, select location to start recovering. आपको वो लोकेशन सिलेक्ट करना है जहां से आपको रिकवर करना है। तो मैं मेरे Pendrive में से डेटा रिकवर करना चाहता हूँ। एक्चुअली मैं आपको Pendrive जरूर दिखाना चाहूँगा सबसे पहले। तो अब मैं आ चुका हूँ मेरे फाइल एक्सप्लोरर के अंदर, जहां पे मेरे लोकल डिस्क ड्राइव्स है सी डी ई और ये Pendrive है जहां पे मैंने कनेक्ट किया ये Pendrive. और Pendrive में से मैं कुछ डेटा रिकवर करना चाहता हूँ। एग्जाम्पल मानो कि मैंने यूट्यूब थंबनेल्स वाला ये जो फोल्डर है, इसके अंदर ढेर सारे फोल्डर है, इसमें कुछ इमेजेस है जो कि मेरे कुछ थंबनेल्स काम के थंबनेल है और ये एक्सीडेंटली डिलीट हो गया। वैसे भी इसकी कॉपीज़ है मेरे पास, लेकिन मैं आपको एक ट्रायल दिखा रहा हूँ। तो ये मैं एक परमानेंट डिलीट कर रहा हूँ यहाँ पे जानबूझकर, शिफ्ट डिलीट आपको दिखाने के लिए। Are you sure you want to delete permanently this files? Yes, delete. अब ये थे कहाँ पे, याद रखिए Pendrive में, और Pendrive में और भी फाइल्स मेरी पुरानी डिलीट हो सकती है, वो भी मुझे रिकवर करनी है। तो मैं Pendrive की लोकेशन को यहाँ पे रिकवर के लिए डाल दूंगा। तो मैं स्पेशली जाऊंगा Pendrive के अंदर और Pendrive में यहाँ पे देखिए Pendrive के लिए स्कैन कर दूंगा, या फिर आप यहाँ पे सिलेक्ट फोल्डर भी कर सकते हैं स्पेसिफिक, या कोई और ड्राइव स्कैन करना है आपको, सी डी ई सब ऑटोमेटिक डिटेक्ट होके यहाँ पे आ रहे हैं। आप स्पेसिफिक फोल्डर में से स्कैन कराना चाहते हो तो आप ब्राउज में जाकर यहाँ से अपना Pendrive भी सिलेक्ट कर सकते हैं, या Pendrive में से आपका कोई स्पेसिफिक फोल्डर है उसे सिलेक्ट कर सकते हैं। अब मैं इस Pendrive को सपोज यहाँ पे स्कैन के लिए क्लिक कर देता हूँ तो ऑटोमेटिकली यहाँ पे Pendrive के अंदर जितनी भी रिलेटेड फाइल्स है वो स्कैन होना चालू हो जाएगी। और ये स्कैनिंग यहाँ पे Pendrive के अंदर से हो रहा है, जो कि अलग अलग फॉर्मेट में वो फाइल्स दिखाई देगी, मतलब G I F, P N G, J P G, T T F, अलग अलग फॉर्मेट की फाइल अलग अलग फोल्डर में यहाँ पे वो स्कैन करके डिटेक्ट करेगा कि आपके ड्राइव के अंदर कौन कौन सी फाइल अवेलेबल है। तो यहाँ पे दिखाई दे रहा है आपको अलग अलग फॉर्मेट की ये फाइल स्कैन होती जा रही है। ये इसका बेनिफिट है कि अलग अलग फॉर्मेट की अलग अलग फाइल आएगी और यहाँ पे मेरी अभी डिलीटेड की हुई फाइल भी आएगी, पुरानी भी आएगी, क्योंकि मैंने इंटायर ड्राइव स्कैन के लिए रखा है। ये प्रोसेसिंग चलता रहेगा इस तरह से। यहाँ पे मैं इसे थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड कर देता हूँ। यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है ये फास्ट फॉरवर्ड हो गया है और यहाँ पे एडवांस स्कैन कंप्लीटेड हो चुका है। लगभग पंद्रह जीबी का डेटा उसने यहाँ पे स्कैन कर लिया है, उसे पंद्रह जीबी की लॉस्ट फाइल्स मिली है। तो हम लॉस्ट फाइल्स में क्लिक करेंगे और यहाँ पे ढेर सारे अलग अलग पार्टीशंस उसे मिले। तो हम पार्टीशंस वन में चले जाएंगे और यहाँ पे हमारे पास Photos फोल्डर मिल रहा है। यहाँ पे Photos फोल्डर में हम जाएंगे तो कुछ Photos मिलेंगे। यूट्यूब वर्क फोल्डर हमें मिल रहा है, थंबनेल्स फॉर यूट्यूब ये भी हमारा फोल्डर मिल रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं थंबनेल्स फॉर यूट्यूब ये हमारा फोल्डर था और ये हमारी इमेजेस है। इसके अलावा भी और बहुत कुछ फाइल उसे मिली है, लेकिन उससे हमारा मतलब नहीं है, जो कि Pendrive की पुरानी फाइल हो सकती है। फिलहाल ये फाइल आपको दिखाई दे रहा है जो कि मैंने आपको दिखाया था वो इमेजेस, ये तीन फाइल है यहाँ पे। तो मैं तीनों भी रिकवर करना चाहता हूँ तो यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा और यहाँ पे मैं रिकवर बटन पे क्लिक करूँगा। जैसे मैं यहाँ पे रिकवर बटन पे क्लिक करूँगा वो पूछेगा कहाँ पे रिकवर करना है आपको, डेस्कटॉप पे या फिर आपको उसी ड्राइव में उसी फोल्डर में रिकवर करना है। तो आप उस ड्राइव को सिलेक्ट कीजिए और उस फोल्डर को सिलेक्ट कीजिए, थंबनेल फॉर यूट्यूब। अगर आप देखोगे अभी मेरे पास उस थंबनेल फॉर यूट्यूब में यहाँ पे इमेजेस नहीं है, है क्या? नहीं है, बराबर। तो अब मैं यहाँ पे उस फोल्डर को सिलेक्ट कर रहा हूँ, रिकवर कहाँ पे करना है, रिकवर बटन पे क्लिक करके यहाँ पे ओके कर दो। फाइनली जैसे आप यहाँ पे ओके करोगे तो यहाँ पे एक इंस्ट्रक्शन आपके लिए आ रही है, वो इंस्ट्रक्शन आपको ध्यान से पढ़ना है। Data might be overwritten and lost permanently if you save files to original drive. उन्होंने बोला है कि ओरिजिनल ड्राइव में अगर आप सेव करते हो तो वो ओवर राइड हो जाता है, क्योंकि वहाँ पे डेटा नहीं है लेकिन उसके पाथ्स अवेलेबल रहते हैं।
हार्ड डिस्क के अंदर, तो वो ओवरराइड होने के बाद परमानेंटली उसके अंदर और भी डेटा रहेगा तो वो लॉस्ट हो सकता है। इसलिए आप इसे अलग जगह पे सेव करो। फिलहाल तो मेरा कुछ ऐसा है नहीं है तो मैं उसी लोकेशन पे इसे सेव कर रहा हूँ और ये रिकवर हो रहा है फास्ट और हो गया, दैट्स इट. आपको ये प्रीव्यू मिल रहा है, ये दिखाई दे रहा है आपको, ये पहली मेरी इमेज है, आपको दिखाई दे रहा है ये मेरी पहली इमेज यहाँ पे मैंने ओपन करी है और आप देख सकते हैं यहाँ पे और भी इमेजेस यहाँ पे आपको दिखाई दे रही है, तो जो कि आपको यहाँ पे तीनों भी इमेजेस दिखाई दे रही है। तो इस तरह से रिकवरी सॉफ्टवेयर काम करता है, बहुत ही आसानी से फाइल को रिकवरी करता है। और ये ट्रायल मैंने आपके सामने रन किया है। इसका अगर लाइसेंस वर्जन आपको लेना है तो डिस्क्रिप्शन में मैंने एक लिंक दी है जहाँ पे 50% डिस्काउंट के साथ आप इसे खरीद सकते हैं। अगर आपकी कोई इंपॉर्टेंट फाइल डिलीट हो गई है तो इस सॉफ्टवेयर की ज़रूर आप हेल्प लीजिए। काफ़ी अच्छा सॉफ्टवेयर है, हर एक फाइल को अलग-अलग रिकवर करके देता है, मतलब जी I फॉर्मेट की अलग फाइल, जे पी जी अलग फाइल और सारी लोकेशन से ये फाइल डिटेक्ट करता है। लेकिन ये फाइल तभी रिकवर करेगा, डिस्क्लेमर सुनिए, अगर उस लोकेशन पे आपने कोई फाइल और ओवरराइड नहीं की होगी, मतलब आपने कहीं से फाइल डिलीट की और उस लोकेशन पे आपने ढेर सारी फाइल और रखी तो पुराने पाथ्स हट जाते, तो आप रिकवर करना आपके लिए मुश्किल होता है। तो ये लेकिन अच्छी तरह से स्कैन करके आपके सामने ढेर सारे रिकवरी ऑप्शन देता है। अगर एक्सीडेंटली आपकी कोई इंपॉर्टेंट फाइल डिलीट हो जाती है तो इस सॉफ्टवेयर की आप मदद ले सकते हैं।
सो, कैसे लगी दोस्तों ये DataRecovery सॉफ्टवेयर की इन्फॉर्मेशन? डेफिनेटली आपको पसंद आई होगी। पसंद आई तो लाइक शेयर और कमेंट कीजिए। साथ ही में मेरे जितने भी चैनल है उसकी स्क्रीन पे आपको मैं लिंक दिखा रहा हूँ या डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दी है, आप विजिट कर सकते हैं। मैं मिलूंगा कुछ और इंटरेस्टिंग वीडियो के अंदर, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, सीखते रहिए, सिखाते रहिए। Bye bye.